हेलो दोस्तों, आप सबको इन्फोटेक चैनल में फिर से स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कोई भी plot की माप Marla, kanal और kila में कैसे किया जाता है। इसकी जो पैमाइश है ना, ये उत्तरी भारत में किया जाता है ज़्यादातर, जैसे हिमाचल प्रदेश से पंजाब और जम्मू कश्मीर वगैरह में। तो उधर का कट्ठा ये सब नहीं चलती है, कट्ठा बिस्वा, वहाँ Marla, kanal और kila वगैरह चलती है। तो उसका माप या उसका जो मान है वो कैसे निकालते हैं और कितना होता है, मैं कोशिश करूँगा उसके बारे में पूरी जानकारी दूँ। वीडियो में आप बने रहें। सबसे पहले kanal के बारे में बताता हूँ। एक kanal का जो मान होता है, एक kanal का मान स्क्वायर फुट में निकालेंगे तो चौवन सौ पैंतालीस स्क्वायर फीट, ठीक है। ये क्या है, बिल्कुल फिक्स इसका paimana है। ओके, एक kanal में बीस Marla होते हैं। कितना Marla? ट्वेंटी Marla, यानी कि एक Marla इक्वल टू वन बाई ट्वेंटी, यानी बीसवां भाग, kanal का बीसवां भाग। अरे Marla क्या होता है तो इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। एक Marla बराबर दो सौ बहत्तर पॉइंट दो पाँच स्क्वायर फीट, समझ गए। दो सौ बहत्तर पॉइंट टू फाइव वर्ग फीट होती है एक Marla. इसको आप बीस से गुना करेंगे, बीस से इसको आप गुना करेंगे तो ये आपका आ जाएगा। इसको मैं यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, two seventy two point two five, इसको हम ट्वेंटी से गुना करेंगे तो ये आपका मान आ गया फाइव फोर फोर फाइव, यानी चौवन सौ पैंतालीस से स्क्वायर फीट का एक kanal, ठीक है।
ये क्या है, मुख्य इसका paimana है। इसी को हम लोग स्क्वायर गज में करेंगे तो एक kanal बराबर कितना स्क्वायर गज होगा, तो 605 स्क्वायर यार्ड। यार्ड को हिंदी में क्या बोलते हैं, गज बोलते हैं। ओके, इसी को हम लोग मीटर में निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, मीटर बोले तो स्क्वायर, स्क्वायर मीटर। मीटर में आप निकालेंगे तो ये आपको आ जाएंगे पाँच सौ पाँच दशमलव आठ छः नौ, पाँच सौ पाँच दशमलव आठ छः नौ स्क्वायर मीटर। ओके, और इसके क्या-क्या होते हैं, kadi में निकालेंगे तो ये पूरा एग्जैक्ट बारह हजार पाँच सौ वर्ग kadi यानी कि स्क्वायर kadi या तो लिंक। ठीक है, डिसमिल कितना होते हैं, एक kanal बराबर ट्वेल्व पॉइंट फाइव डिसमिल। इसी प्रकार इसका kila, kila में कितना होगा, एक kanal बराबर point one two five kila, one two five kila. ठीक है, यानी कि एक kanal में चौवन सौ पैंतालीस स्क्वायर फीट, एक kanal equal to twenty Marla, एक kanal इक्वल टू छः सौ पाँच स्क्वायर गज यार्ड, एक kanal बराबर पाँच सौ पाँच दशमलव आठ छः नौ स्क्वायर मीटर, एक kanal बराबर बारह सौ पचास स्क्वायर kadi, एक kanal इक्वल टू बारह सौ पाँच डिसमिल, पॉइंट वन टू फाइव kila. अब kila क्या होता है इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। एक kila का जो मान होता है ना, एक kila का मान जो होता है तैतालीस हजार पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट होती है।
हम लोग मिडिल इंडिया में इसको हम लोग एकड़ बोलते हैं, kila को एकड़ बोलते हैं, वहाँ इसे kila बोलते हैं राजस्थान वगैरह में। ठीक है, इसको हम लोग गज में बदलेंगे तो जो भी है इसको थ्री इंटू थ्री यानी नाइन से डिवाइड कर दें तो एक क्या हो जाएगा, गज में परिवर्तन हो जाएगा। तैंतालीस हज़ार पाँच सौ साठ, फोर थ्री डिवाइड नाइन, ये आ जाएगा आपको four eight four zero, four eight four zero square गज। समझ गए। अब यदि हम लोग plot पे बात करेंगे तो यदि कोई वर्गाकार plot रहे, वर्गाकार मतलब जिसकी चारों साइड से बराबर रहे उसकी भुजा, तो एक kanal के लिए हमको कितना चाहिए? यदि कोई भी plot यदि स्क्वायर में रहे, वर्गाकार में रहे, तो उसकी भुजा होना चाहिए आपको seventy three point seven nine square feet, मतलब स्क्वायर फीट नहीं, ओनली फीट, क्योंकि हम लोग स्क्वायर हो गया तो एरिया निकल जाती है। यानी कि इसकी साइड जो है seventy three point seven nine zero feet by seventy three point seven nine zero feet की यदि कोई भी रहेगा plot, वर्गाकार plot, तो वो एक एक kanal के बराबर होगा। यदि आयताकार यदि कोई plot रहे, आयताकार में क्या होता है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है, इसे हम लोग रेक्टेंगुलर फील्ड कहते हैं। तो इसको मान लिया जाए कि एक साइड यदि सौ फीट लेते हैं तो दूसरा साइड कैसा निकलेगा, तो हम लोग इसको जितना भी मान रहेगा फाइव फोर फोर फाइव, तो उसको आप डिवाइड कर दें हंड्रेड से, तो वो आ जाएगी दूसरा साइड की लंबाई, जैसे ये चौवन पॉइंट फोर फाइव फीट। ठीक है, इस प्रकार इसकी पैमाइश होगी। और नक्शे पर आप फीट या kadi से भी माप सकते हैं, जैसे यहाँ नापते हैं ना, वहाँ भी आप नक्शे पे माप सकते हैं। आप उसको जो भी नक्शा पर स्केल है उसके हिसाब से कर लें। डिसमिल कितना होता है, एक kanal में ट्वेल्व पॉइंट फाइव डिसमिल बोला जाता है। एक kanal बराबर ट्वेल्व पॉइंट फाइव डिसमिल।
ठीक है। तो मैं एक चीज़ आपको मैं बता देता हूँ, डिसमिल का जो मान है वो बिल्कुल फिक्स रहता है। वन डिसमिल बराबर four thirty five point six square feet, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। डिसमिल का मान 435.6 स्क्वायर फीट होता है। तो यहाँ पे क्या है, 12.5 डिसमिल है। इसको हम लोग इससे गुना करेंगे ना 435.6 से, तो ये आपका जो कनाल का मान है 5445 आ जाना चाहिए। हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, 12.5 गुना 435.6 किए। अब यहाँ पे हम लोग इसको कर लेते हैं मल्टीप्लाई आपस में। वीडियो को पूरा देखें, वीडियो अच्छे लगे ना उसे लाइक ज़रूर करें। 435.6 ये देखिए बिल्कुल 100% ही आ गया 5445। तो एक एक फार्मूला यदि कहीं भूल जाना तो इसे आप बीच में कहीं से भी आप इसको निकाल सकते हैं आराम से, इसके लिए डरना की बात नहीं है। कहीं से भी कोई भी इसमें गड़बड़ी है फिर भी, जैसे 605 स्क्वायर गज है, आपको पता है कि एक कनाल में 5445 स्क्वायर फीट होते हैं, हमको गज में निकालना है तब कैसे करेंगे उसे, उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको तो याद है एक कनाल में एक कनाल बराबर 5445 स्क्वायर फीट होता है। तो इसको सीधे आप 5445 को डिवाइड कर दीजिए, स्क्वायर में है तो दो बार है, जैसे तीन फीट में एक गज होते हैं तो इसलिए हमको गज में निकालना है, तीन से भाग देंगे, लेकिन वर्ग में करना है तो दो बार करेंगे। अब जितना भी है ना ये स्क्वायर यार्ड आ जाएगा, यानी कि स्क्वायर गज में आ जाएगी आपका। हम लोग यहीं पे देख लेते हैं, डिवाइड थ्री, फिर से डिवाइड थ्री, यानी कि 605।
स्क्वायर गज, जो यहाँ पे मैं आपको बताया हूँ। तो इस प्रकार आज मैं आपको plot के माप को kanal, Marla और kila के बारे में बताया। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।